नमस्कार साथियों, तो आज है 16 जुलाई 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे रिन्यूएबल सेक्टर की दिग्गज कंपनी IREDA की शेयर्स के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। तो दोस्तों आज शेयर ने सुसाइड किया, आई मीन शेयर में गिरावट हुआ और शेयर आखिर में क्लोजिंग दिया लगभग दो सौ बहत्तर रुपये बीस पैसे पे, लगभग 6.02% गिरावट के साथ। तो दोस्तों क्या हो सकता है इसके पीछे का वजह, जानेंगे इस वीडियो में। साथ में आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, खास करके उन सारे इन्वेस्टर्स जो कि हाई लेवल पे शेयर को परचेस किया था और आज की डेट पे नुकसान पे है, क्या उनको सेल करके निकल जाना चाहिए या थोड़ा कुछ दिन पेशेंसफुली वेट करना चाहिए, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों आज जो IREDA की शेयर में गिरावट हुआ, इसके अंदर एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन बड़े वजह है। तो सबसे पहली वजह यह है कि देखिए आज की डेट पे अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे, बाजार में तेजी जरूर था, निफ्टी 50 या IT sector, FMC sector में गेनिंग के साथ क्लोजिंग जरूर हुआ, बट पीएसयू सेक्टर में आज काफ़ी गिरावट देखने को मिला। चाहे वो पीएसयू सेक्टर में हो सकता है कोई भी, अगर हम बात करें एचएल यानी डिफेंस की शेयर, या डिफेंस में आप बेल को देख लीजिए, या हम बात करें आपकी रेलवे सेक्टर में खास करके आईरेप्स को आप देख लीजिए, या आप आरवीएनएल को देख लीजिए, या आ, क्या बोलते हैं उसे, इरकॉन को देख लीजिए, या पावर सेक्टर की बात करें आप IREDA को छोड़ के आरईसी को आप देख लीजिए, आप पीएफसी को देख लीजिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए आज ओवरऑल बात करें सेक्टर वाइज एक करेक्शन देखने को मिला। दूसरा दोस्तों सबसे बड़ी वजह यह है, ये न्यूज़ मैं आपके साथ कल शाम के वक्त भी शेयर किया था एक वीडियो में IREDA के ऊपर, कि फिलिप कैपिटल ने 56% की डाउन साइड टारगेट दिया। अब देखिए इसके पीछे क्या रीज़न है वो तो हम सारे रिटेल इन्वेस्टर्स को बहुत अच्छे से मालूम है कि भाई साहब ये जो ब्रोकरेज है ना, ये लोग मतलब बेस लेवल पे बाई नहीं किया, अब शेयर क्योंकि उनके हाथ से निकल चुका है, रेंज के बाहर पहुंच चुका है, अब कैसे भी करके इसमें एंट्री तो लेना पड़ेगा, क्योंकि इन सारे ब्रोकरेज को लग तो रहा है कि भाई साहब इसमें फ्यूचर है, मतलब एक अच्छा मोटा प्रॉफिट कमा जा सकता है। तो जिस वजह से पहले इसको डाउनग्रेड करो, उसके बाद इसमें खुद ही इन्वेस्ट करो। और बेचारा फंसता कौन है मालूम है, हम आप जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स, क्योंकि इमोशन होके ये सारे न्यूज़ को देख के तुरंत सेल करके निकल जाता है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो फिलिप कैपिटल ने ये पहली बार नहीं किया, ये दूसरी बार किया, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था जब शेयर प्राइस चल रहा था, मुझे अच्छे से याद है आज से कुछ महीने पहले की बात है, तब शेयर चल रहा था 170-80, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो उस टाइम पे टारगेट दिया था 110 का। अब सोचिए, और आज की डेट पे, मतलब सॉरी आज बोल रहा हूँ लास्ट डे, एक्चुअली एक तो सेल करने का रेटिंग दिया, उसके ऊपर अब देखिए यहाँ पे दोगलापंती, अब देखिए टारगेट प्राइस रेज किया बट सेल करने का रिकमेंड किया, और वो भी आधे से भी कम, मतलब शेयर प्राइस लास्ट डे चल रहा था लगभग 280 के आसपास, टारगेट प्राइस दिया थोड़ा सा बढ़ा के 130, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए हो सकता है देखिए लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से इसका कोई इंपैक्ट देखने को नहीं मिलेगा, बट शॉर्ट टर्म बेसिस पे डेफिनेटली इंपैक्ट आता है। जैसे कि आपने देखा कि कोई रेटिंग एजेंसी कंपनी, कोई बड़े ब्रोकरेज कंपनी, खास करके ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी जब कोई शेयर को टारगेट करता है, रेटिंग करता है, तो उसका एक इंस्टेंट इंपैक्ट जरूर आता है, ठीक है, मतलब सडनली एकदम से।
तो जिस वजह से ये दूसरा रीज़न है बेसिकली शेयर में आज ड्रॉप हुआ। अब देखिए ये जो ब्रोकरेज द्वारा इसको रेटिंग दिया ना, छप्पन परसेंट डाउन से टारगेट दिया, इसको ऐसे नहीं कि ये ऐसे ही बच गया, बहुत सारे ऐसे ब्रोकरेज ने इसको कवर अप की किया, यहाँ पे क्रिटिसाइज भी किया। मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा, ये देखिए यहाँ पे छपा है आपकी इंडिया टुडे की वेबसाइट में, तो मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे ब्रोकरेज ने ये कहा कि देखिए सेल का जो रिकमेंडेशन दिया है आपकी फिलिप की तरफ से, टारगेट प्राइस दिया एक सौ तीस रुपये का, तो इसके ऊपर बेस करके यहाँ पे एक और ब्रोकरेज है, मैं आपको एक बार एक बार एक मिनट रुक जाए, मैं आपको ढूंढ के दिखाता हूँ। ये देखिए चॉइस ब्रोकिंग ने, चॉइस ब्रोकिंग ने इसको क्लियरली मेंशन किया कि देखिए share holder should maintain their position with a strict stop loss. अब देखिए सीधा सीधा आप क्रिटिसाइज तो नहीं कर सकते ना, मतलब हाँ वो उनका जो टारगेट आया कि रेटिंग दिया वो एकदम ही मतलब बेकार है, ऐसा तो बोल नहीं सकते, बट क्लियरली यहाँ पे उनके स्टेटमेंट में ये बोल दिया कि देखिए share holder should maintain their position with a strict stop loss at 270। ठीक है, आज की डेट पे हमने देखा इस लेवल के कहने के ऊपर आके क्लोजिंग दिया, और साथ में ये भी मेंशन किया कि targeting 300 and 330 in near term पे, मतलब शॉर्ट टर्म बेसिस पे नियर टर्म में शेयर जो है 300 से लेके 330 तक भी पहुंच सकता है। क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया, जैसे कि आप देख सकते हो। ठीक है, चॉइस ब्रोकिंग की तरफ से। सेम देखिए यहाँ पे और भी कुछ मेंशन किया, ये देखिए ही एडेड, मतलब जो चॉइस ब्रोकिंग की तरफ से जो एनालिस्ट ने बोल रहा था स्टॉप लॉस रखने के लिए 270 का, और देखिए short term medium term target जो है पहले 300 मेंशन किया, उसके बाद 330, उसके बाद शेयर जो है 350 तक भी जा सकते हैं। क्योंकि देखिए नॉर्मली अगर हम बात करें ना लॉजिकली इसमें ह्यूज डिमांड है आज की डेट पे। रिन्यूएबल सेक्टर को खुद सरकार पुश कर रहा है, आप जरा सोच के देखिए, सरकार जहां पे पुश कर रहा है, सर, सरकार एक के बाद एक पॉलिसी बना रहा है इसके ऊपर, तो उसमें तो ग्रोथ होगा ही, चाहे कोई भी आके कुछ भी बोल दे। ठीक है, तो सेम चीज़ देखिए यहाँ पे भी मेंशन किया, अलग अलग जो मीडिया वेबसाइट ने इसको जो क्रिटिसाइज़ किया है चॉइस बुकिंग ने, तो अच्छी बात है, यहाँ पे करना भी चाहिए, क्योंकि देखिए आप कुछ भी उल्टा सीधा टारगेट दे दो, रेटिंग दे दो, ऐसा तो चल नहीं सकता ना, उसको क्रिटिसाइज़ भी करना पड़ेगा। बाकी देखिए मैं बोलूँगा कंपनी की फंडामेंटल भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। इसका प्राइम एग्जाम जो आपको मैं बार बार बोलता हूँ, देखिए ना मेरा सुनना है, ना कोई एक्सपर्ट का सुनना है, ना कोई ब्रोकरेज का सुनना है, ना कोई रेटिंग एजेंसी का सुनना है। सुनना है तो सिर्फ और सिर्फ कंपनी की बैलेंस शीट का। और बैलेंस शीट में दोस्तों आप एक भी, मतलब आप बोल सकते हो कि एकदम टॉप नॉच बैलेंस शीट, ठीक है, हर एक सेगमेंट पे इस बार दोस्तों बहुत अच्छा ग्रोथ रखा। खास करके जो बेस्ट पार्ट मुझे लगा कि इस बार कंपनी ने ये देखिए उसका जो एनपीए का परसेंटेज उसमें भी ह्यूज डाउनफॉल देखने को मिला। आप जरा सोच के देखिए, लास्ट ईयर पे इसका नेट एनपीए था 1.61%, इस बार कितना फॉल किया, लेस देन 1% पहुंच चुका है, 0.95%। तो आप समझ सकते हो कि कंपनी बहुत बेहतरीन काम कर रहा है, जिसके चलते इसका एक तो एनपीए का परसेंटेज ड्रॉप हुआ, प्रॉफिट के अंदर इतना ह्यूज ग्रोथ, इनकम के अंदर इतना ह्यूज ग्रोथ जनरेट हुआ। तो ओवरऑल बात करते हैं कि कंपनी अच्छी कंपनी है, अच्छा काम कर रहा है। ऊपर से दोस्तों सामने बजट भी है। बजट कब है? आज मंगलवार, नेक्स्ट मंगलवार, मतलब 23 तारीख को बजट है, ठीक है। और बजट में सबसे ज़्यादा हॉट स्टॉक होने जा रहा है दोस्तों IREDA, because renewable sector के अंदर, रेलवे सेक्टर के अंदर, डिफेंस के अंदर दोस्तों इस बार बहुत बड़ा एलोकेशन किया जा सकता है, मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ घोषणा जरूर होगा, ठीक है। तो बजट पर्पज में बोलूँगा Very important share. Okay, अब देखिए दूसरा रीज़न आपके साथ मैं डिस्कस किया, तीसरा रीज़न अभी तक डिस्कस नहीं किया, तीसरा रीज़न आगे हम डिस्कस करेंगे, आप देखते जाइए एक एक करके। पर आज की डेट पे भले ही देखिए शेयर में छः परसेंट की क्रैश हुआ, बट स्टिल आज कारोबार दोस्तों बहुत हद तक इंप्रूव हुआ, क्योंकि कल और लास्ट ट्रेडिंग वीक पे हमने देखा था कि इसके अंदर वॉल्यूम सडनली बहुत ज़्यादा स्पाइक कर गया था, पंद्रह करोड़ बीस करोड़। बट आज की डेट पे अच्छी बात है कि देखिए जो उल्टा सीधा ट्रेड होने से कोई फ़ायदा नहीं है, नॉर्मल डिलीवरी हो अच्छी बात है। जैसे कि आज की डेट में देखिए सात करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड भी हुआ। नेक्स्ट डे यानी बृहस्पतिवार के लिए फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर शेयर एमओडब्ल्यू लग चुका है। सबसे बड़ी बात जो डिलीवरेबल परसेंटेज यानी डिलीवरी की रेट सडनली ड्रॉप हो गया था पंद्रह परसेंट अठारह परसेंट, आज देखिए सीधा सीधा thirty three point one six percent की डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला, जो कि अपने आप पे बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो दोस्तों होपफुली आपको अच्छे से समझ आ गया कि क्यों गिरावट हुआ। तो सबसे पहला रीज़न दोस्तों मैं आपको एक बार शॉर्ट फॉर्म में बताता हूँ। एक तो देखिए पीएसयू सेक्टर की आज ओवरऑल बात करें सेंटीमेंट नेगेटिव था। दूसरा रीज़न फिलिप, एक बार लिख के देता हूँ, फिलिप कैपिटल द्वारा इसको डाउनग्रेड किया छप्पन परसेंट, उसका एक इंस्टेंट इंपैक्ट। और तीसरा एंड वेरी इंपॉर्टेंट रीज़न दोस्तों जो रेगुलर प्रॉफिट बुकिंग है वही देखने को मिला। प्रॉफिट बुकिंग मतलब देखिए ये बात भी एकदम पक्का है कि शेयर ने लास्ट एक महीने के अंदर, आप ज़रा सोच के देखिए, एक महीने पे शेयर आज छः परसेंट गिरा, उसके बावजूद भी आपको कितना रिटर्न दिख रहा है, बावन परसेंट की, बावन तिरपन परसेंट। पर एक्चुअल में अगर हम बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें लगभग sixty two point seven zero percent की रिटर्न आपको दिख रहा है। कितना, एक महीने पे। आप ज़रा सोच के देखिए, लॉजिकली सोच के देखिए, कोई शेयर अगर आपको एक महीने के, सिर्फ एक महीने के भीतर भीतर बासठ परसेंट की रिटर्न देता है, आप इससे और कितना मतलब ज़्यादा उम्मीद कर सकते हो, है कि नहीं बताइए लॉजिकली। तो एक प्रॉफिट बुकिंग होना चाहिए था, जो कि आज की डेट में हो भी चुका है। और अच्छी बात यह है कि शेयर ने जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था दो सौ सत्तर की, जो कि मैं आपको लास्ट डे भी कहा था, उसको हिट नहीं किया। अगर आप देखेंगे ना आज इंटरडे लो कहाँ पे टच किया, दो सौ सत्तर रुपये बीस पैसे पे हिट नहीं किया, उसके ऊपर ही रोक लग दिया है ना। तो दोस्तों अब बात करेंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके कि आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है। तो चलिए मैं आपको सीधा चार्ट पैटर्न पे लेकर चलता हूँ। कर लिया IREDA की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न, शुरुआत करेंगे एनालिसिस। बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। ओके, तो सबसे पहली बात यह है कि देखिए कल तो हमने सबने देखा था कि इसका आर एस इंडेक्स 80 प्लस पहुंच गया था, बट आज की डेट पे सडनली छः परसेंट ड्रॉप होने के बाद R S index overbought zone पे जरूर है, बट बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है सेवन टू पॉइंट समथिंग, जो कि अच्छी बात है। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि देखिए अगर शेयर में और ज़्यादा गिरावट होता है सर तो कहाँ तक गिर सकता है। तो देखिए सबसे पहला जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन आप थोड़ा सा यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए, वह है दो सौ सत्तर, जिसके ऊपर आज इंटरडे लो टच किया है कि नहीं बताइए, उसको वो सपोर्ट मिल गया, उसके ऊपर क्लोजिंग दिया। पॉसिबिलिटी है कि नेक्स्ट डे यानी बृहस्पतिवार को अगर मार्केट की सेंटीमेंट ठीक ठाक रहा, यहाँ से एक बाउंस बैक हो सकता है, ठीक है।
इन केस अगर 270 का लेवल ब्रेक हो जाता है तो उस केस में 245 यानी 245 से लेकर 250 ये नेक्स्ट सपोर्ट लेवल बनेगा। आप पूछेंगे सर ऐसे आप कैसे बोल सकते हो? ऐसे इसलिए बोल सकता हूं क्योंकि इसके पहले हमने क्या देखा था, जरा याद करके देखिए, जब शेयर में जब तेजी हुआ था कहां पे रेजिस्टेंस मिला था 245 और 250 के भीतर मल्टीपल टाइम्स। इवन अगर आप देखेंगे आज इसका जो 20 डेज की EMA उसका भी नंबर दो सौ इक्यावन के आसपास निकल के आ रहा है। तो क्लियर हो चुका है मैं किसके ऊपर बेस करके आपको बोल रहा हूँ कि ये सपोर्ट लेवल है। अब बात करेंगे आपका रणनीति क्या हो सकता है। तो सबसे पहली बात एक मैं यहाँ पे बात बोलूँगा कि देखिए सामने बजट है ना, चाहे आपने हाई लेवल पे बाई किया आप तीन सौ रुपये, दो सौ पचानवे या लो लेवल पे डेढ़ सौ, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, बजट के पहले एक भी शेयर सेल मत करना, गलती मत करना, बजट के पहले एक भी शेयर सेल मत करना। और अगर आपको इन्वेस्ट करना है, जैसे कि आपको मैं लास्ट डे भी कहा था कि ढाई सौ या तो दो सौ साठ, ये दोस्तों बहुत अच्छी नंबर है शेयर में एंट्री लेने के लिए। या तो शेयर ऊपर की तरफ बढ़ते बढ़ते तीन सौ क्रॉस करके सेटल हो जाए, उसके बाद एंट्री लेना, जैसे कि आपको मैं लास्ट डे भी कहा था। और अच्छी बात यह भी है कि देखिए बोलिंजर बैंड जो है वो भी न्यूट्रल जोन के आसपास पहुंच चुका है, मतलब बैंड के अंदर पहुंच चुका है, ठीक है। तो ओवरऑल बात करें, आशा रखता हूँ कि बजट के पहले एक और अच्छा जंप आपको दिखाई देगा, अगर यहाँ पे बेस बना लिया, सपोर्ट बना दिया। बाकी जो भी आपका अपडेट मैं आपको देता जाऊंगा। बाकी इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।